सही है और आज का प्रमुख कर्रेंट अफेयर है, भारत के इस्पात उत्पादन में कितने प्रतिशत की गिरावट आई है? तो बता दें, वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन ने वर्ल्ड स्टील रिपोर्ट जारी की है। ये रिपोर्ट 2020 के लिए जारी की है। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत में क्रूड स्टील में पैंसठ प्रतिशत की गिरावट आई है। अप्रैल 2020 के दौरान भारत का इस्पात उत्पादन तीन दशमलव एक तीन मिलियन टन था। अप्रैल 2019 में भारत ने नौ दशमलव जीरो दो मिलियन टन का उत्पादन किया था। मार्च 2020 में भारत को मार्च 2019 की तुलना में 14 प्रतिशत इस्पात उत्पादन में गिरावट का सामना करना पड़ा। कितना प्रतिशत? 14 प्रतिशत इस्पात उत्पादन का गिरावट का सामना करना पड़ा। इस रिपोर्ट के अनुसार वैश्विक इस्पात उत्पादन में 13 प्रतिशत की गिरावट आई है। अप्रैल 2019 में वैश्विक इस्पात उत्पादन एक सौ सत्तावन दशमलव छः सात मिलियन टन था। अप्रैल 2020 में उत्पादन घटकर एक सौ सैंतीस दशमलव जीरो नौ मिलियन टन रह गया है। बता दें कि चीन ने इस्पात उत्पादन में एक दशमलव सात प्रतिशत की गिरावट दर्ज की है। यह पहली बार है जब चीन उत्पादन गिरावट का सामना कर रहा है। अमेरिका को बत्तीस प्रतिशत की गिरावट का सामना करना पड़ रहा है। वहीं दक्षिण कोरिया के इस्पात उत्पादन में 8.4 प्रतिशत की गिरावट आई है। यूरोपीय संघ, फ्रांस, इटली, तुर्की, स्पेन, रूस, यूक्रेन और ब्राज़ील जैसे अन्य वैश्विक इस्पात उत्पादकों को भी अपने उत्पादन में गिरावट का सामना करना पड़ रहा है। वर्तमान में समय में भारत राष्ट्रीय इस्पात नीति 2017 के तहत काम कर रहा है। इस नीति के तहत भारत को 2030 तक अपने इस्पात उत्पादन को 300 मिलियन टन तक बढ़ाना है। इसका उद्देश्य है कि भारत को इस्पात में आत्मनिर्भर बनाना है। भारत के प्रमुख इस्पात संयंत्र हैं भिलाई इस्पात संयंत्र। इसकी स्थापना 1955 में सोवियत संघ की मदद से दुर्ग जिले के भिलाई में की गई थी। तब यह मध्य प्रदेश में पड़ता था, अब यह छत्तीसगढ़ में है। दूसरा है हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड राउरकेला। पश्चिमी जर्मनी की सहायता से 1955 में इसकी स्थापना राउरकेला उड़ीसा में की गई थी। नेक्स्ट है हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड दुर्गापुर। 1956 में इसकी स्थापना ब्रिटेन की सहायता से पश्चिम बंगाल के दुर्गापुर में की गई थी।
नेक्स्ट है बोकारो स्टील प्लांट संयंत्र। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अड़सठ में सोवियत संघ की मदद से बोकारो में की गई थी। तब यह बिहार में अवस्थित था, अब झारखंड में यह स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस कब मनाया गया? तो बता दें, हर साल 25 मई को विश्व स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह दिन उन गुमशुदा बालकों के लिए मनाया जाता है जो किसी तरह अपने घर को पहुंच चुके हैं। उन लोगों की याद में मनाया जाता है जो इस अपराध के शिकार हो चुके हैं और उन लोगों की याद में मनाया जाता है जो अभी तक लापता हैं। अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस की घोषणा वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में अमेरिकी राष्ट्रपति द्वारा किया गया था। सन 2001 में 25 मई को इसे अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस के रूप में मनाने की मान्यता प्रदान की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किसे इंडिया नाम का war game centre game centre सौंप दिया है? तो बता दें, भारत ने हाल ही में युगांडा पीपल्स डिफेंस फोर्सेस को इंडिया वार गेम सेंटर सौंप दिया है। इस सेंटर को Indian military advisory and training team तथा इंडियन एसोसिएशन युगांडा ने मिलकर बनाया है। किसने मिलकर बनाया है? Indian military advisory and training और इंडियन एसोसिएशन युगांडा ने मिलकर बनाया है, जिसे अब यूपीडीएफ को सौंप दिया गया है। यूपीडीएफ का फुल फॉर्म है Uganda people's defence. India war game centre का उद्घाटन युगांडा के राष्ट्रपति द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रीथेबल नौरक्षक पीपीई किट किसके द्वारा विकसित की गई है? तो बता दें, ब्रीथेबल नौरक्षक पीपीई किट भारतीय नौसेना के द्वारा विकसित की गई है। इस किट में जलवाष्प को निकलने देने और पानी को अंदर आने से रोकने की क्षमता है। यह kit surgeon lieutenant commander Arnab Ghosh के द्वारा बनाई गई है। नौसेना प्रमुख वर्तमान में कौन है? तो वर्तमान में नौसेना प्रमुख एडमिरल करमबीर सिंह हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नई दिल्ली में भारतीय विवाद समाधान केंद्र का उद्घाटन किसने किया है? तो बता दें, सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश ए के सीकरी ने नई दिल्ली में भारतीय विवाद समाधान केंद्र का उद्घाटन किया है।
इसके द्वारा पूरी तरह से कागज रहित विवाद समाधान वातावरण प्रदान करने के लिए यह कदम उठाया गया है। इसके अलावा केंद्र अपने ई मध्यस्थता, ई मेडिटेशन और ई सुलभ सॉफ्टवेयर पोर्टल के माध्यम से ई वैकल्पिक विवाद समाधान के रूप में ऑनलाइन सुविधा भी प्रदान करेगा। आईडीआरसी भारतीय विवाद समाधान केंद्र के अध्यक्ष मेहर एस राठी हैं। आईडीआरसी का प्रमुख कार्यालय नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोविड नाइन्टीन से बचाव के लिए मणिपुर की किस पहल को दुनिया की टॉप टेन पहलों में स्थान दिया गया है? तो बता दें, मणिपुर की खुडोल पहल को कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए शीर्ष दस वैश्विक पहलों में सूचीबद्ध किया गया है। इस पहल को United Nation Secretary General on Youth द्वारा सूचीबद्ध किया गया है। किसके द्वारा? जनरल ऑन यूथ द्वारा। खुडोल पहल को इम्फाल स्थित एनजीओ या आल द्वारा शुरू की गई है। किसके द्वारा? या आल द्वारा। इस पहल के जरिए L G B T Q I plus समुदाय, एच I we से प्रभावित लोग, दैनिक मजदूरी करने वाले लोग, बच्चों और किशोरों के भोजन, स्वास्थ्य और स्वच्छता आवश्यकताओं की आपूर्ति को सुनिश्चित किया जा रहा है। वाई आल इम्फाल आधारित एनजीओ है, जिसे 2017 से संचालित किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन टीका विकसित करने के लिए किसने ह्यूमन चैलेंज ट्रायल विधि को अपनाया है? तो बता दें, डब्ल्यू एच ओ ने टीका विकसित करने के लिए ह्यूमन चैलेंज विधि को अपनाया है। इस परीक्षण में वॉलंटियर को कोविड नाइन्टीन वायरस के साथ संक्रमित किया जाता है। यह टीका विकास की प्रक्रिया को गति देने के लिए किया जाता है। इससे अनुमान लगाया जा रहा है कि हाल ही में टीके को विकसित किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, S I D M M S M E S के ई कॉन्क्लेव की अध्यक्षता किसने की है? तो बता दें, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यमों के ई कॉन्क्लेव की अध्यक्षता की है। एमएसएमईएस के इस कॉन्क्लेव का वर्चुअल सम्मेलन रक्षा उत्पाद विभाग, भारतीय उद्योग परिसंघ सीआईआई और भारतीय रक्षा निर्माताओं के संगठन के द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित किया गया है। Society of Indian Defence Manufacturers S I D M के अध्यक्ष हैं जयंत डी पाटिल। भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष महानिदेशक हैं चंद्रजीत बनर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वास्थ्य में सुधार लाने के लिए डब्ल्यू एच ओ ने किसके साथ समझौता किया है? तो बता दें, स्वास्थ्य में सुधार लाने के लिए डब्ल्यू एच ओ ने आई ओ सी अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के साथ समझौता किया है। इस समझौते के माध्यम से खेलों और शारीरिक गतिविधियों के माध्यम से स्वास्थ्य को बढ़ावा देना है। साथ ही में कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ाई लड़ने के लिए एक टीम भी बनाई गई है। इससे स्वास्थ्य मंत्रालय और खेल मंत्रालय के बीच सहयोग की भी मजबूती मिलेगा। ज़मीनी स्तर और पैरालिंपिक की विरासत को भी मजबूती मिलेगा। ये था आज का हमारा प्रमुख करंट अफेयर। इसका पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में दे दिया गया है, जहां से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे चैनल को लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए।